Hello friends, good evening. Petunia के पौधे में अप्रैल तक किस तरीके से फ्लावरिंग ले सकते हैं और अगले सीज़न के लिए कैसे बचा कर रख सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी कि बहुत लोगों के पिटूनिया का प्लांट अप्रैल के फर्स्ट वीक में ही बिल्कुल ड्राई होकर मरने लगा है। हालांकि मेरे कई वीडियोज़ हैं कि मरते हुए पिटूनिया को हम कैसे बचा सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ ज़रूरी टिप्स की बात करेंगे जिससे आपके पिटूनिया का प्लांट आप अगले सीज़न तक बचा सकते हैं। अच्छी फ्लावरिंग के बाद लगभग अप्रैल माह के आसपास एक ऐसा समय आएगा जब आपको एक भी फूल नहीं दिखेंगे। ऐसे में आपको अपने पिटूनिया की रख रखाव का किस तरीके से ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, ये मेरे दूसरा दूसरा प्लांट है पिटूनिया का, रेड कलर का पिटूनिया, इसमें फ्लावरिंग होती थी। अभी फ्लावरिंग तो नहीं हो रही है, लेकिन इस प्लांट को बचाया जा सकता है। आप सारे स्टेप्स को ध्यान से देखिए किस तरीके से हम पिटूनिया को बचा सकते हैं। सबसे जो पहली चीज़ है वह है प्रूनिंग। इस समय पर आप पौधे की अच्छी प्रूनिंग कर दें और प्रूनिंग करने के बाद आप आप किसी ऐसे कंटेनर में इसे लगा दें जिसमें वेल ड्रेन सॉइल तो हो, लेकिन कहीं भी पानी या जल जमाव ना हो। पिटूनिया का जो की जो जड़ें होती हैं वह पानी में बहुत जल्दी गल जाती हैं, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि ऐसे किसी कंटेनर में लगा दें। फ्रेंड्स, मैं इस कंटेनर में इसे लगाऊंगी क्योंकि ये चौड़े मुंह वाला कंटेनर नहीं है ज़्यादा और इसमें जल जमाव भी नहीं होगा। बहुत बड़े कंटेनर में लगाने से, जब सीज़न में हमने लगाया था तो फ्लावरिंग अच्छी होती है उस टाइम में, लेकिन जब अब इसे बचा करके हमें रखना है तो इसे छोटे कंटेनर में बचाना ज़्यादा आसान रहेगा। तो आप पिटूनिया को यदि बड़े कंटेनर में लगा कर रखा है आपने तो कोशिश करें कि उसे किसी छोटे कंटेनर में, जिसमें कि ड्रेनेज का ख्याल रखते हुए आप उस कंटेनर में उसे रिपॉट कर दें और अच्छे से प्रूनिंग कर दें। जो पत्तियां सूख गई हैं या जड़ें जो बिल्कुल ड्राई हो रही हैं, उन जड़ों को कट करके पहले आप हटा दें। और जो सॉइल आप तैयार करेंगे जिसमें आपके पिटूनिया का प्लांट इस बरसात को सरवाइव करेगा, यदि पहले रेनिंग को आपके पिटूनिया के प्लांट ने सरवाइव कर लिया है तो फिर उसे आराम से बचाया जा सकता है। यदि आप पिटूनिया को रीपॉट कर रहे हैं या फिर पहले से आपने प्लांट लगा रखा है तो उसमें ऑर्गेनिक ऑप्शन में तीन चार हफ्ते में एक बार दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद डाल सकते हैं। अभी इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी, लेकिन फ्लावरिंग से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, आपको पिटूनिया को बचा कर रखना है तो आप नीम की खली इसमें ज़रूर डाल दें। फ्रेंड्स, ये नीम की खली है। सबसे ज़्यादा प्लांट्स हमारे इसलिए मर जाते हैं क्योंकि उसमें फंगस गर्मियों में बहुत ज़्यादा लग जाती है। यदि आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा कीड़ों की समस्या भी गर्मियों में ही होती है। तो ये जो नीम की खली है ये फंगस से बचाएगा। इसके लिए आप कुछ घरेलू पेस्टिसाइड का भी सहारा ले सकते हैं। नीम के पत्तों को उबाल करके आप उसका स्प्रे कर सकते हैं या फिर नीम ऑयल का सहारा ले सकते हैं, लेकिन ये आपको रेगुलर बेस पर करना होगा ताकि पिटूनिया में फंगस ना लगे। पहली चीज़ है प्रूनिंग और दूसरी है फंगस का ख्याल रखना। इसके लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं हमारे पास। हम नीम की पत्तियों का सहारा तो ले ही सकते हैं। नीम की खली जो बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाती है, उसे आप छिड़क दें, उससे आपके पिटूनिया में फंगस की समस्या नहीं होगी। किसी भी प्रकार के कीट आदि से बचाव के लिए हर पंद्रह दिन पर नीम तेल से छिड़काव करना उत्तम होता है। इसके लिए एक लीटर गुनगुने पानी में पाँच मिलीलीटर नीम तेल मिलाकर पिटूनिया के पौधे पर आप स्प्रे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, गर्मियों में गुनगुना पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। सर्दियों में गुनगुने पानी से स्प्रे करने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है, लेकिन गर्मियों में आप नॉर्मल वाटर में नीम ऑयल मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम पिटूनिया को कहाँ रखें, क्योंकि ये फुल सनलाइट का पौधा है और आपको पता है इसे फुल सन में हम रखते थे, लेकिन अभी गर्मियों में हम इसे दोपहर की धूप से बचाएंगे और सिर्फ सुबह की धूप इसे प्रोवाइड कराएंगे। अदरवाइज़ आपके पिटूनिया का प्लांट बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाएगा यदि इसे दोपहर की धूप में आप रखते हैं। ये देखिए, इसमें नई ब्रांच भी आ रही है, नीचे से नए शूट्स निकल रहे हैं। फ्रेंड्स, किसी ऐसे जगह पे आप इसे रखते हैं जहाँ से इसे सिर्फ सुबह की रोशनी मिल सके, दोपहर की धूप से कम्प्लीटली आपको बचाना होगा। फ्रेंड्स, ये एक ऐसे खाद के बारे में हम बात कर रहे हैं जो आपके सभी प्लांट पर काम करेगा और पिटूनिया में आप ट्राई करें कि दो अभी दो तीन महीने कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र ना दें और आप इसे यही फर्टिलाइज़र दिया करें। ये है ऑरेंज और बनाना पील फर्टिलाइज़र। आप देखो, इसमें मैंने दो दिन पहले नारंगी और केले के छिलके को डाल करके इस पानी में दो दिनों तक ढक्कन को बंद करके रख दिया है। अब इसे मैं नॉर्मल वाटर में मिलाकर अपने सभी प्लांट्स को दे दूंगी। पिटूनिया पर आप हर एक पंद्रह दिनों में देखें, देकर देखें, कभी भी प्लांट ख़राब नहीं होगा। मैं अपने अनुभव से बता रही हूँ।
इसी तरीके से हर साल मैं अपने पिटूनिया के प्लांट को सर्वाइव करा लेती हूँ। और आप देखिए गर्मियों में भी मेरे सारे प्लांट्स अच्छे चल रहे हैं, क्योंकि केमिकल फर्टिलाइज़र का मैं ज़्यादा सहारा नहीं लेती हूँ। मैं ऐसे ही घर के बने हुए फर्टिलाइज़र को यूज़ करती हूँ। ये किस तरीके से हमारे प्लांट पर फ़ायदा करता है, इस पर कंप्लीट वीडियो मेरे चैनल पर है, आप जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगला वीडियो युका प्लांट पर आने वाला है। यदि आपको कोई जानकारी चाहिए आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं।
आप एक चीज़ और कर सकते हैं पिटूनिया को बचाने के लिए, किसी बड़े पेड़ के नीचे या दो तीन पेड़ों के बीच में अपने पिटूनिया को रख दीजिए, जिससे कि दोपहर की धूप बिल्कुल भी ना लगे या गर्म हवाओं की वजह से भी पिटूनिया का जो प्लांट है वह ड्राई हो जाता है। तो बिल्कुल भी गर्म हवाएँ ना लगें और पिटूनिया पेड़ों के नीचे यदि किसी पेड़ की छाया में होगा तो उसे moisture भी मिलता रहेगा। Moisture देना अभी सभी फ्लावर को बहुत ही ज़रूरी है। Thank you friends.